अस्सलाम वालेकुम। How to identify gender of nouns की सीरीज़ में आज हम एक ऐसे नाउन को देखने जा रहे हैं जिसकी एंडिंग हाइट के साथ होती है। ऐसे तमाम नाउन्स जिनकी एंडिंग हाइट के साथ होती है वो सारे के सारे feminine nouns होते हैं और उन सब की जो डेफिनेट आर्टिकल होता है वो होता है डी। तो ये बहुत बड़ा German language में एक ग्रुप है नाउन्स का जिनकी एंडिंग हाइट के साथ होती है और वो सारे के सारे नाउन feminine नाउन है और उनकी जो डेफिनेट आर्टिकल है वो होता है डी। तो यहाँ पे मैंने दस ऐसे नाउन्स लिस्ट किए हैं। हम वन बाय वन इनको गो थ्रू करते हैं और देखते हैं कि इनका क्या मतलब है। और आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप एक या दो नाउन्स के बारे में यहाँ पे एक जुमला बनाएं और कमेंट में इसको पुट करें ताकि आपकी प्रैक्टिस हो सके और आपको इस नाउन्स के मतलब के साथ साथ इनको जुमलों में इस्तेमाल करने का भी आइडिया हो। डी Freiheit, Freiheit कहते हैं फ्रीडम को, आज़ादी को। डी Zufriedenheit, Zufriedenheit कहते हैं इत्मीनान को। डी Gesundheit, Gesundheit कहते हैं सेहत को। डी Krankheit, Krankheit कहते हैं बीमारी को। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। Gesundheit सेहत, Krankheit बीमारी। डी Wahrheit, Wahrheit कहते हैं सच्चाई को। डी Besonderheit, Besonderheit कहते हैं स्पेशलिटी को। डी Dummheit, Dummheit कहते हैं डम्बनेस। डी Abwesenheit, Abwesenheit कहते हैं एब्सेंस को, गैर हाज़िरी। डी Anwesenheit, presence, किसी जगह पे मौजूद होना। तो ये Abwesenheit और Anwesenheit भी एक दूसरे के ऑपोजिट हैं। डी Einheit, Einheit कहते हैं यूनिट को। तो ये थे कुछ ऐसे नाउन्स जिनकी एंडिंग हाइट के साथ हो रही है। ये सारे के सारे feminine नाउन हैं और इनका डेफिनेट आर्टिकल होता है डी। I hope आपको इससे लर्निंग में फ़ायदा होगा और ऐसे तमाम नाउन्स जब आपकी नज़र से गुजरेंगे तो आप इनके जेंडर को आइडेंटिफाई करके सही वाला डेफिनेट आर्टिकल उसका यूज़ कर सकेंगे। Thank you, bye.